कम्पेटिशन आपके वीडियो लेक्चर में श्वागत है स्टुडेंट्स और आज मैं आपको बिहार एस्पेशल पार्ट एट के तहत बिहार के वन एवं वन जीव संपदा बताने जा रहा हूं इस टॉपिक को आप अच्छे से समझने का प्रियास कीजिएगा यहां से भी एकाद कोश्टन्स आपके एक्जाम में पूछे जाएंगे और वीडियो के लास्ट तक बने रहीएगा क्योंकि लास्ट में हम एक प्रैक्टिस सिट करेंगे वह कोश्टन्स अब्जेक्टिव आप जोइन कर सकते हैं ठीक है चलिए बिना समय गवाय में स्टार्ट करता हूँ वन एवं वन्नेजीव संपदा बिहार बनस्पतिक दिष्टि कोन से विवित्ताओ वाला राज है यानि यहां पे तरतरा के पेरपोधे पाये जाते हैं यहां की जलवाय मांसून है और इसके कारण जो है यहां की बनस्पतिक भी क्या है विवित्ता से भरी परी है ठीक है उसके बाद है जारखंड के गठन के पूर्व और विभाजित बिहार का कुल 1 छेतर लगभग 29,277 वर किलो मीटर था जो कुल भोगोलिक छेतर का 17% था ठीक है जितने भी बिहार का भोगोलिक छेतर है उसका 17% भाग में पहले 1 था लेकिन जारखंड अलग हो जाने के कारण क्या हुआ जो इसकी जो वर किलो मीटर है उसमें कमी आई है इसके छेतर फल में कमी आई है अभी बर्तमान समय में मात्र 6845 यानि 6845 वर किलो मीटर 1 सेस आपके राज में यानि बिहार म हमारे राज में जो 1 समपदा है मात्र भोगोलिक छेतर का 7.27% ही है जबकि होना चाहिए कितना 33% समपुन भायत की दिष्टी से देश के कुल भोगोलिक छेतर फल के लगभाग 21.23% में छेतर फल में बन है यानि 21.23% में लगभाग 1 पाए जाते है पूरे भारत के भोगोलि 2.27% ही है राष्टिय वन नीती में परवतिय भागों में 7% तथा मैदानी भागों में 25% तथा देश के कुल भागों में 33% भोगोलिक छेतर फल पर बनों का विस्तार आवस्यक माना गया यानि पूरे भायत पे अबर ओल 33% बन होने चाहिए उसमें क्या परवतिय छेतर जो तो बहुत ही नियूंतम है इसलिए बिहार सरकार ने जैसे बहुत सारे कार्जकरम चलाया है जैसे हरियाली कार्जकरम है ठीक है तो इसके तहत पेर पोधे में बिर्धी करने का प्रियास किया जा रहा है और फिर आपका जो बहुत सारे नीती है ठीक है किरसी रोड मैप 3 के तहत भी जो है इन सब चीज़ पे भी ध्यान दिया जा रहा है कि जो आपके राज में जंगलों की जो परतिसत्ता है वो बढ़े बनों की परतिसत्ता है वो बढ़े चलिए अब है next point राज का सरवाधिक बन चेतर वाला जिला कौनसा है तो वो है भभुआ याद रखना है कहां पे सबसे जाइदा वन चेतर है तो भभुआ में है और परतिसत्त के हिसाब से भी टोटल भभुआ जिला का जो चेतर फल है उसमें परतिसत्त के हिसाब से भी किलो मीटर में यह फैला हुआ है और सरवाधिक वन छेतर परतीसत वाला जिला भी भव हुआ हिए यह चीज हमने चर्चा कर दिया भव हुआ कैमूल ठीक है 1102 वर किलो मीटर उसके बाद है पस्षिम चंपारन 899 वर किलो मीटर रोहतास यह चार जो है परमुख वन वाले जो है जिला है उपर से भव हुआ पस्षिम चंपारन रोहतास और जमुई ठीक है चारो का नाम याद रखना है भव हुआ पस्षिम चंपारन रोहतास और जमुई शरवाधिक वन छेतर परतीसत वाले पर्थम चार जिले जिसमें वन की परतीसता जैदा है तो भव हुआ एक नमर पर है नवादा जो है आपका दो नमर पर है तीसरे नमर पर जम हुई है और चोथे नमर पर मोंगेर है ठीक है तो यह कोश्चन पूछेगा तो आप थोड़ा सा ध्यान से बनाईएगा ठीक है उसके बाद है वर्ष 2015 का एक रिपोर्ट है स्टेट फारेस्ट रिपोर्ट जिसक अगर आप देखेंगे बिहार के मैप पर तो आपको उत्तर पर्ष्चिम चेत्र या उत्तर पूर्वी भाग में नदी है और बरसा के बरसा भी जैदा होता 120 cm से जाएदा बरसा होती है जबकि अगर आप सुस्क पर्ण पाती वन दच्छिन बिहार के तरफ देखें कैमूर रोहतास के तरफ तो वहाँ पर क्या होता है बरसा भी कम होती है और नदी भी बहुत कम मातरा में है ठीक है तो वहाँ पर सुस्क वन पाये जाते हैं तो अब अंतर्पुली भाग यानि हिमालय के तराई चितर के दल जली भाग्त में समश्ष्वर की पहारी पर मिलती है तो समश्ष्वर की पहारी अगर आप देखें तो पस्टिम चंपारन के तरफ परेगा और उधर अगर आपकी किन गंजिला जाये तो जहां पर सबसे ज्याएदा बिहार बिहार के अंदर होती है लिए हेमाले से सटे हुए भाग है इस छेतर में बरसा 120 संटी मीटर से अधिक होती है बिहार के सरवाधिक जो च्षेतर है वो आदिर पर्ण पाथि मौन्सुनी बन पाये जाता है जो भी पूरे छेत फल में जो भी बन है मातर साथ दसनल जो भी परतिसत हैं उसमें सरवादिक छेतर क्या है आदर पनपाती के ही जाएदा है सुस्क पनपाती बस केमूर के पठारी भागों में पाए जाता है बिशेस्ता क्या है बनस्पती अत्यधिक संगन होगी और पेर लंबे-लंबे होगे क्योंकि जर नीचे तक वहाँ पे सुर्ज की किरने नहीं पहुँच पाती है जिस कारण से पोधे एक दूसे के उपर बिर्धी करके सुर्ज की लाइट को पाने के लिए जैदा संगन हो जाते हैं इसमें परमुक्ता साल के बिक्ष पाये जाते हैं यह क्या करते हैं गर्मी से पूर्व अपने पत्ते गिरा लेते हैं और वर्सा आने से पूर्व में इसमें नहीं पत्तियां आ जाती है उसके बाद यह हरे भरे दिखाई देने लगते हैं इसमें बिरिक्ष मुख रूप से जो है सेमल, घवरा, ठीक है, उसके बाद है चमपा, उसके बाद है आपका असोक, केन, आम, जामून, करंज, आदी पाए जाते हैं, यह याद रखना है, अब है सुस्क परणपाती बन, जो कि आपके दक्षिन बिहार के छेतर में पाए जात से कम होती है, यह बन अधिक घने नहीं होते हैं, बिर्चो के बिच अधिक फासला होता है, इसमें धूप जो है जमीन पर आसानी से पहुंचाती है, विस्यस्ता इस बन की क्या है, बिर्चो की उचाए कम होगी, जब धूप जर तक पहुंचाएगा तो उसकी उचाए क्या ह ऐसे बनों में पत्धर की अब्धी लंबी होती है पत्धर बन भी कहलाते हैं इस परकार के वन मुक्ता कैमूर की पहारी भाग और छोटा नागपूर के पठारी भाग में पाए जाते हैं ठीक है और इसके अलावे मैदानी भाग में भी कहीं कहीं छीट फूट पाए जाते हैं और आदर जहां पर बर्सा जाएदा है, 120 cm से जाएदा, ठीक है, और हिमाले के तरहे वाले भाव, अब है परमुक बनोतपाद, बन से क्या क्या होता है, तो आप जानते ही है, बन से मुक परकार से जो लक्री हमें प्राप्त होता, जिससे क्या फड़ नीचर बेगरा बनाया ज जाते हैं, साल है, इसकी लक्री कठोर होती है, और टिकाव होती है, जिसका इसका उपयोग जो है, रेल की सिल्ली जो होता है, पट्री पे बिचा हुआ, और तंबू, पूल, खंबे, और खिरकियां आदी में की जाती है, शीसम, दक्षिन पूर्भी छेतर में ज्यादा होता है, इसका उत्पादन लेसिफर, लक्का नामक कीरे से किया जाता है, ये कीरे, कुसूम, पलास, गुलर, बरगत, आदी बिक्षो के मुलें, टहनियों से रस्ट चूस कर जो है, लाख बनाते हैं, इसका उत्पादन मुख रूप से जो जारखंड से सटा हुआ बिहार का भाग है, जिसे रहतास के मूर नवदा उस छेत्र में जारखंड के सीमा पर ये होता है, ठीक है, उसके वादा तसर, एक परकार का ये कीरे से प्राप्त होने वाला, यह भागलपूर के बनों में पाय जाने वाले, अरजुन के पत्तों पर पढ़ने वाले रेशन के कीरों से प्राप्त होती है, जिससे क्या होता है, बस्तर निर्मान होता है, ठीक है, तसर से, तो ये थे आपके परमुख बनोतपाद, अब हम टॉपिक चेंज करते हैं इसमें, अब हम बन जीव विहार के बारे मध्यन करेंगे, बिहार में कौन-कौन से अभिहारन हैं, बिहार में कि ज़िए ने जोन में आ चुके यानी जो बिलूपत होने के कगार पर जो जानबर है उनकी सुरक्षा प्रदान किया जाए और जो जीव विवित्ता है उसको बचाया जाए ठीक है उसके बाद है बरतमान में राज्यों में एक राष्टिया उद्यान है एक मात्राप के बिहार में राष्टिया उद्यान है वो है बालमी की नगर राष्टिया उद्यान ठीक है औ पस्चिम चमपारन जीले में भारत के नेपाल सीमा पर इस्तित है इस राष्टिया उद्धियान को जो है प्रजेक्ट टैगर के अंतरगत 1901 में समलित किया गया था ठीक है कब किया गया था तो 1901 में और यह कितने छेट फल में फैला हुआ है तो 335.6 वर किलो मीटर छेट में फैला हुआ है इस point को भी आप note कर लेंगे उसके बाद है 2015 की गन्ना के अनुसार अब यहां पे बागो की संख्या बहुत कम बाग थे 8 या 9 थे लेकिन 2015 में गन्ना के अनुसार यहां पे 28 बागो की संख्या है ठीक है अब वन जीव अभ्यारन यह थे आपके राष्टिया अब हम बात करेंगे परमुख वन्य जीव अभ्यारन्य का गौतम बुद वन्य जीव अभ्यारन्य यह गया के निकट जो है 137.22 वर किलोमीटर चितर में फैला है इसकी अस्थापना जो है यह पूसकता है कि गौतम बुद वन्य जीव अभ्यारन्य का है तो गौफर गौतम गौफर गया याद रखना है भीम बांध अभ्यारन टो 681 वर किलोमीटर के चितर में यह फैला हुआ मुंगेर में यह फैला हुआ है और इसकी विस्थापना 1976 में होई और जानवर पक्षी विहार जहांपे की विदेशों से भी पक्षी आ करके निवास करते हैं ठीक है तो उसमें सर्व से पर्थम अस्थान पर है कावर जील पक्षी अभ्यारन जो की बेगु सराय जीले में 63 किलो मीटर के छेतर में फैला हुआ है और इस इसमें जो है ठंडे मोसम में इस जील में ठंडे मोसम में भिन भिन परजाती के पक्षी जो साइबेरियन पक्षी जो की चीन मंगोलिया साइबेरिया यूरोप के छेतर से यहां पर आते हैं अफगानिस्तान के छेतर से आते हैं और पूरे ठंड भर यहां पर निवास करते हैं कुसेसर पक्षी अभिहारन जो है बिहार यह कहा है तो यह दर्भंगा में कुसेसर अस्थानिक जगह है वहाँ पे 29.2-3 बर किलो मीटर चेतफर में फैला हुआ है उत्तर भारत का अगर देखें तो सबसे बड़ा पक्षी बिहार कुसेसर पक्षी बिहार ही है जहाँ पे साइ 1987 में पक्षी बिहार के रुप में मनता मिली है नक्टी पक्षी बिहार को अब है बकसर पक्षी बिहार बकसर जिले में 25 वर किलो मीटर चेतर फल में बिक्सित है अक्टूबर माह में लालसर नामक पक्षी कस्मीर से यहाँ प्रवास करने आते है तो कहां पे आते हैं तो बक में कस्मीर की वादियों में उल्ला उठ जाती है गोगा वील पक्षी विहार ये कटिहार जिला में 27.99 एकर छेतर में फैला हुआ है उनिस्वा नब्य में से पक्षी विहार के रूप में मानता मिली है अब थोड़ा सा बात करेंगे डॉल्फिन अभ्यारन का विकरम सीला यह भारत का पहला डॉल्फिन अभ्यारन है उनिस्वा नब्य में से डॉल्फिन अभ्यारन के नाम से मानता दी गई है और यह 50 किलो मीटर के छित्रफल में फैला हुआ है इसमें डॉल्फिन की संख्या लगभग 240-480 के बीच में है ठीक है जिसको हम जो है बिहारी भासा मे सोईस भी कहते है ठीक है उसके बाद है जैविक उद्धियान तो एक जैविक उद्धियान मातर है बिहार के पत्ना में इस्तित संजय गांदी जैविक उद्धियान यह पत्ना में इस्तित है इस उद्धियान में विभिन परकार के पसुपक्षी एवंबनसपति को संड़क च्छित रखा गया है यह 152.95 एकर च्छित फल में फैला हुआ है यह गेंडा परजनन के संदर में देश का पर्थम अस्थान रखता है और यहां पर एक 11 कमरों का सांप घर भी है जो इसकी परमुक विशेषता है उसके बाद परमुक तत्थ और भी महत्पून तत्थ हम जा गया है डॉल्फिन के परति जंज आगरिती फैलाने के उद्धे से 5 अक्टूबर 2013 को बिहार में डॉल्फिन सनक्षन योजना का सुभारम किया गया यानि परतियक वर्ष 5 अक्टूबर को डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाया जाता है 21 अगस्त को विरिक्ष इस परकार से आपका थेवरी सेक्षन कंप्लीट होता है और हम लोग जो है अब अब यहां से करेंगे ठीक है तो इस अब जेक्टिव को जो है आप अच्छे से समझने का प्रियास कीजिएगा और प्रैक्टिस हो जाने के बाद आपके एक्जामे कोशन्स नहीं छूटेगा चलिए अब आते हैं सबसे पहला कोशन पर अबजेक्टिव कोशन्स जो भी है यहां पर इसको हम करते हैं ठीक है सबसे पहला है बिहार पिर्थवी दिवस तो हमने अभी तुरत पढ़ा आपका पढ़ाया था कि बिहार पिर्थवी दिवस जो है आठ अगस्त को मनाया जाता है ठीक है बिहार के अंदर पिर्थवी दिवस जो है आठ अगस्त को तो एक का तीन बिक्च शुरक्षा दिवस्त का मनाया जाता है तो हमने वो देखा कि वो 21 अगस्त को मनाया जाता है उसके बाद भीहार प्रवासी पक्षी डॉल्फिन दिवस हमको पता है पॉच अक्टूबर को तो अब ये क्या हो गया C का क्या हो गया एक तो ये आपका option जो है कौन सा दिख रहा है तो वो आपका option नमर B A का 3 B का 4 C का 1 और D का 2 ठीक है option नमर B इसका सही जवाब है तो यहां से पूछे जा सकते हैं उसके बाद है next question है बिहार में 1 छेतर कितना है ठीक है बिहार में 1 छेतर कितना है तो 6845 वर किलो मीटर पर 1 छेतर है ठीक है option नमर A इसका सही जवाब है next question है बिहार के कुल भूभाग के कितने परतिसत पर बन फैला हुआ है तो लगभग 7.2 यहां पर है option में तो हम इसी को किलिक करेंगे साथ सबासाथ के आसपास जो है आपका बन है ठीक है उसके बाद है बिहार में कौन राष्टिय उद्यान बाग प्रियोजना के अंतरगत आता है तो हमने आपको बताया बालमी की नगर जो उद्यान है पस्रिम चंपारन में उसमें 28 बाग है टाइगर प्रुजेक्ट के तहत यहां आता है गंगा नदी में पाई जाने वाले अस्तनी वर्ग के प्रौनी का नाम क्या है तो वो है डॉल्फिन ठीक है बिकरम सिला डॉल्फिन अभ्यारन भी है भागलपूर में इसकी वी चर्चा हमने किया था अब कोश्चन नम्मर आते हैं छे पर बिहार में किस भाग को डॉल्फिन अभ्यारन घोसित किया गया है भागलपूर और कहल गाउं तो इसका एंसर यही हो जाएगा छे का क्या हो जाएगा आपका ए भागलपूर और कहल गाउं के बीच का जो 50 किलो मीटर का छेतर है गंगा नदी का वो आपका क्या है डॉल्फ जील आपको पता होगा कावर जील बेगुसराय में है ठीक है कुशेसर रस्था दर्भंगा में है कोगाविल जो है आपका कटिहार में है और नक्टी का जम्मुई में ये सारे पक्षी अभ्यारन है तो इसका option देख लीजिए जो है आपका यहाँ पर जैसे ABCD option कर लेते हैं ABCD एक दो तीन चार यनि आपका एक का क्या होना चाहिए चार तो पहला में देखिए चार यहीं पर है बी का क्या है आपका बी का कुशेसर जो है दर्भंगा में है ठीक है तो एक दो तीन चार उसके बाद आपका लास्ट में क्या है आपका कावर जील तो एक का चार सबसे पहले हम देख लेंगे या इधर से करते हैं तो ये याद रखना है इसका थोड़ा सा मुझे लग रहा है ये अफिर जो है आपका बी का जो है दूसरा हाँ ये सही है बी का दूसरा ठीक है अज सी का पहला ठीक है डी का जो है आपका कहा है नक्टी तो जामूरी में तीन तो अप्सन नमर यहाँ पर सी इसका सही जवाब ह क्योंकि option number जो है आपका B का जो है option 2 होना चाहिए तो option number C में वो दिखाई दे रहा है ठीक है अब भीम बांद अभ्यारन तो आपको पता है भीम बांद अभ्यारन कहा है मुंगेर जिला में यह 65th BPSC में यह questions पूछा भी गया था उसके बाद बिहार में किस परकार के बन पाए जाते हैं इसमें एक question पूछा था कि पुछा था आद्र जो पढ़्ण पाती बन है कहां पाए जाते हैं तो जगा का नाम option में दे दिया था जिला तो हम जानते हैं कि जो आपका स्वमिस्त्वर की पहरियो पस्षिम चंपारन के साधी था तो option में एक पस्षिम चंपारन था जो उसका सही जवाब था ठीक है तो deeply question यहां पे कौन से अप्रादारित पूछे जा सकते हैं बिहार में किस परकार के बन पाये जाते हैं तो आदर भी है और सुस्क भी है यानि उप्युक दोनों तो option नमर सीज का सही जवाब है अब है बिहार में इस्तित अभ्यारन जेविक उद्यानों के इस्तिति जिला को सुमेलित कीजिए चलिए ठीक है सुमेलित करते हैं अब questions को आप लो जो है अभ्यारन बोद गया में है और राजगीर अभ्यारन कर एक में इस परकार से आपका मिल गया तो इसका exact answer क्या हो जाएगा आपका तो यहाँ पर देखिए तो A का देखिए यहाँ पर पटना A का यानि पॉच तो दो ही option है B का क्या है आपका 3 और C का क्या है आपका 2 ठीक है B का 4 और E का 1 option नमर A में ऐसा दिखाई दे रहा है इसलिए इसका option नमर A इसका सही जबाब हो गया ठीक है अब है भीमबांद अभ्यारन मुगेर में किस तरह का 1 पर देश है ठीक है तो यह जो है भीमबांद अभ्यारन मुगेर में है वो आपका सुस्क दक्चिन भीहार में जितने भी हैं वो सुस्क ही है ठीक है तो सुस्क पतजर बन है भीहार में सरवाधिक one वाला जिला हमने आपको बताया अच्छ, बिहार में सरवाधिक one छेDidron वाला जिला, तो यहाँ पर जो option है, option के हिसाब से कौन सा हो जाएगा आपका, option के हिसाब से हो जाएगा आपका, रहतास क्योंकि औरंगाबाद, भागलपूर, वेगुसराय, रोहतास, भववा, मैंने चार जो बताया था, ठीक है, उसमें जायदा है, बंचित, तो कोस्चन में 12 तक हो गया, चली, इतने ही कोस्चन थे इसमें, सिर्फ प्रैक्टिस में, तो हमने जो है, इसको अच्छे से वो जरूर इस वीडियो को देखें, आप जब एक्जाम देंगे, तब आपको पता चलेगा, ये सारे कोस्चन मेरे अनभव, और जो मैं आपको एक्स्प्लें करता हूँ, इंफेसाइज करता हूँ, तो वो हम अपने अनभव के आधार पर आपको बताते हैं, कि इस टाइप में जो भी एक्जाम हो, उसको अच्छे से हम, अच्छे से किलियर करें, अच्छा स्कोर करें, तो उसके लिए आप जरूर देखें, और टेस्सरी जोइन करने के लिए फिर से मैं एक बार बता दू, डिस्किप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ पे जाकर के आप जोइन कर स थें, thank you so much watching for this video